मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, आप जानते हैं कि जरूरी कारकम के लिए मुझे अमेरिका जाना पड़ रहा है, तो मैंने सोचा कि अच्छा होगा कि अमेरिका जाने से पहले ही मैं मन की बात रिकार्ड कर दूँ, सितंबर में जिस दिन मन की बात है, उसी तारीक को एक और महत्वपुन दिन होता है, वैसे तो हम लोग बहुत सारे डेश याद रखते हैं, तरह तरह के डेश मनाते भी हैं, और अगर अगर अपने घर में नवजवान बेटे बेटी हो अगर उनको पूछोगे, तो पूरे साल भर के कौन से डे कब आते हैं, आपको पूरी ची सुना देंगे, लेकिन एक और डे ऐसा है, जो हम सब को याद रखना चाहिए, और ये डे ऐसा है, जो भारत की परंपराओं से बहुत सुसंगत है, सद्यों से जिस परंपराओं से हम जुड़े हैं, उससे जोड़ने वाला है, ये है वर्ल्ड रिवर डे, यानि हमारे यहां कहा गया है, पिबन्ती नद्यह, स्वयमेव नामभ, अर्थात, नदियां अपना जल खुद नहीं पीती, बलकी परुपकार के लिए देती है, हमारे लिए नदियां एक भावतिक वस्तु नहीं है, हमारे लिए नदी एक जीवन्त इकाई है, और तभी तो, तभी तो हम नदियों को मा कहते हैं, हमारे कितने ही पर्व हो, त्योहार हो, उत्सव हो, उमंग हो, यह सभी हमारी इन माताओं की गोद में ही तो होते हैं, आप सब जानते ही हैं, माग का महिना आता है, तो हमारे देश में बहुत लोग पूरे एक महिने मागंगा या किसी और नदी के किनारे कल्पवास करते हैं, अब तो यह परंपरा नहीं रही लेकिन पहले की जमाने में तो परंपरा थी, कि घर में स्नार करते हैं तो भी नदियों का स्मरण करने की परंपरा आजबले लुक्त हो गई हो, या कहीं बहुत अल्प मात्रा में बची हो, लेकिन एक बहुत बड़ी परंपरा थी, जो प्रातह में ही स्नार करते समय ही, विशाल भारत के एक यात्रा करा देती थी, मानसिक यात्रा, देश के कोने कोने से जूड़ने की प्रेणा बन जाती थी, और वो क्या था? भारत में स्नान करते समय एक श्लोग बोलने की परंपरा रही है, गंगे चयमुने चयव, गोदावरी सरस्वती, नर्वदे सिंधु कावेरी, जले अस्मिन सन्निधिकुरू, पहले हमारे घरों में परिवार के बड़े ये श्लोग बच्चों को यात करवाते थे, और इसे हमारे देश में नदियों को लेकर आस्था भी पैदा होती थी, विशाल भारत का एक मान चित्र, मन में अंकीत हो जाता था, नदियों के परती जुडाव बनता था, जिस नदि को मा के रूप में हम जानते हैं, देखते हैं, जीते हैं, उस नदि के परती एक आस्था का भाव पैदा होता था, एक संस्कार प्रक्रिया थी, चाथियों, जब हमारे देश में नदियों के महमापत बात कर रहे हैं, तो स्वाभाविक रूप से हर कोई एक प्रश्न उठाएगा, और प्रश्न उठाने का हग भी है, और इसका जवाब देना, यह हमारी जिम्मेवारी भी है, कोई भी सवाल पुशेगा, कि भी आप नद चाथियों में जरासा प्रदूशन करने को भी घरत बताये गया है, और हमारी परमपराय भी ऐसे रही है, आप तो जानते हैं, हमारे हिंदुस्तान का जो पस्चिमी हिस्सा है, खास करके गुजरात और लाजस्तान, वहाँ पानी की बहुत कमी है, कई बार अकाल पढ़ता है और इसलिए वहाँ के समाज जीवन में एक नई परमपरा डेवलप हुई है, जैसे गुजरात में बारिश की सुरुवात होती है, तो गुजरात में जल जिलनी एकादसी मनाते हैं, मतलब के आज के यूग में हम जिसको कहते हैं, कैस दरेन, वो वही बात है, कि जल के एक एक बिंदू को अपने में समेटना, जल जिलनी, उसी प्रकार से बारिश के बात, बिहार और पुरव के हिस्सों में छट का महापरव मनाये जाता है, मुझे उमीद है, कि छट पुजा को देखते हुए नदियों की किनारे, घाटों की सभाई, और मरमत की तैयरी, शुरू कर द गई होगी, हम नदियों की सफाई और उन्हें प्रदिशन से मुक्त करने करकां, सब के प्रयास और सब के सयोग से कर ही सकते हैं, नमामी गंगे मिशन भी आज आगे बढ़ रहा है, तो इसमें सभी लोगों के प्रयास, एक प्रकार से जन जागरती, जन आंदोलन, उसकी बह नमामी का है, साथियों, जब नदि की बात हो रही है, मागंगा की बात हो रही है, तो एक और बात की और भी आपका ध्यान आकरसित करने का मन करता है, बात जब नमामी गंगे की हो रही है, तो चुरूर एक बात पर आपका ध्यान गया होगा, और हमारे नवजवानों का तो पक्कल गया होगा आजकल एक विशेष E-Auction E-Nilami चल रही है ये electronic निलामी उन उपहारों की हो रही है जो मुझे समय समय पर लोगों ने दिये हैं इस निलामी से जो पैसा आएगा वो नमामी गंगे अभियान के लिए ही समर्पित किया जाता है आप जिस आत्मिय भावना के साथ मुझे उपहार देते हैं उसी भावना को ये अभियान और मजबुत करता है साथियों देश भर में नदियों को पुनर जिवित करने के लिए पानी की स्वच्चता के लिए सरकार और समाज से भी संगठन निरंतर कुछ नुकुछ करते रहते हैं आज से नहीं दसकों से ही चलता रहता है कुछ लोग तो ऐसे कामों के लिए अपने आपको समर्पित कर चुके होते हैं और यही परंपरा यही प्रयास यही आस्था हमारी नदियों को बचाये हुए हैं और हिंदुस्तान के किसी भी कौने से जब ऐसी खबरे मेरे कान पर आती हैं ऐसे काम करने वालों के प्रती बड़ा आदर का भाव मेरे मन में जटता है और मेरा भी मन करता है वो बाते आपको बताओ अब देखी तमिल नाडू के बैलोर अत्तिरुवन्ना मलाई जिले का एक उधारन देना चाहता हूँ यहां एक नदी बहती है नागा नदी अब ये नागा नदी बरसों पहले सुख गई थी इस वज़े से वहां का जर्तर भी बहुत नीचे चला गया था लेकिर वहां की महला उने बिड़ा उठाया कि वो अपनी नदी को पुनर जीवित करेगी फिर क्या था उन्होंने लोगों को जोड़ा जन भागीदारी से नहरे खो दी चकडेम बनाए रिचार्ज कुये बनाए आपको भी जान करके खुसी होगी साथियों कि आज वो नदी पानी से भर गई है और जब नदी पानी से भर जाती है न तो मन को इतना सुकून मिलता है मैंने प्रत्रक्षस का अनुभव किया है आप मैंसे बहुर लोग जानते होंगे कि जिस साबरमती के तक पर मात्मा धान्दी ने साबरमती आस्रम बनाया था पिछले कुछ दस्षकों में ये साबरमती नदी सुक कही थी साल में 6-8 महिने पानी नजरी नहीं आता था लेकिन नर्गदा नदी और साबरमती नदी को जोड दिया तो अगर आज आप एमदाबाद जाओगे तो साबरमती नदी का पानी ऐसा मन को प्रफुलित करता है इसी तरह बहुत सारे काम जैसे अर्टमिल नाड़ू के हमारी ये बहने कर रही है देश के अलग अलग कौने में चल रही है मैं तो जानता हूं कई हमारे धार्मिक परंपरा से जुड़े हूए संत है गुरुजन है वे भी अपनी आध्यात्मिकी आत्रा के साथ साथ पानी के लिए नदी के लिए बहुत कुछ कर रहे है कई नदियों के किनारे पैड लगाने का अभ्यान चला रहे है तो कहीं नदियों में बहरे गंदे पानी को रोका जा रहा है साथियों वर्ल्ड रिवर्ड डे जब आज मना रहे हैं तो इस काम से समर्पित सब की मैं सरहाना करता हूँ अभिनदन करता हूँ लेकिन हर नदी के पास रहने वाले लोगों को देशवासियों को मैं आगर करूँगा कि भारत में कौने कौने में साल में एक बार तो नदी उत्सों मनाना ही चाहिए मेरे पैरे देशवासियों कभी भी छोटी बात को छोटी चीज को छोटी मानने की गर्ती नहीं करनी चाहिए छोटे छोटे प्रयासों से कभी-कभी तो बहुत बड़े-बड़े परिवर्तन आते हैं और अगर मात्मा गांदी जी के जीवन के तरफ हम देखेंगे तो हम हर पल महसूस करेंगे कि छोटी-छोटी बातों की उनके जीवन में कितनी बड़ी एहमियत थी और छोटी-छोटी बातों को लेकर के कि साफ सफाई की अभियान ने कैसे आजहादी के आंदोलन को एक निरंतर उड़ जा दी थी ये मात्मा गांदी ही तो थे जिनोंने स्वच्चता को जन आंदोलन बनाने का काम किया था मात्मा गांदी ने स्वच्छता को स्वाधीनता के सपने के साथ जोड़ दिया था हाज इतने दशकों बाद स्वच्छता अंदोलन ने एक बार फिर देश को नए भारत के सपने के साथ जोड़ने का काम किया है और यह हमारी आदतों को बदलने का भी अभियान बन रहा है और हम यह न भूले कि स्वच्छता यह सिर्व एक कारकम है स्वच्छता कि PD दर PD संस्कार संक्रमन की एक जिम्मेवारी है और PD दर PD जब स्वच्छता का अभियान चलता है तब संपुन समाज जिवन में स्वच्छता का स्वभाव बनता है और इसलिए यह साल दो साल एक सरकार दूसरी सरकार ऐसा विशे नहीं है PD दर PD हमें स्वच्छता के समन में सजगता से अभिरत रुप से बिना थके बिना रुके बड़ी स्वधा के साथ जूड़े रहना है और स्वच्छता के अभियान को चलाए रखना है और मैंने तो पहले भी कहा था कि स्वच्छता यह पुज्य बापू को इस देश की बहुत बड़ी स्वधान जली है और ये स्रधानली हमें हर बार देते रहना है लगातार देते रहना है साथियों लोग जानते हैं कि स्वच्छता के सबंद में बोलने के मैं कभी मुका छोड़ता ही नहीं हूँ और शायद इसलिए हमारी मन के बाद के एक स्रुता सिमार रमेश पटेल जी ने लिखा है हमें बापू से सीखते हुए इस आजादी के अमरुत महत्सों में आर्थिक स्वच्छता का भी संकल परेना चाहिए जिस तरह सोचालयों के निर्मान ने गरीबों की गरीमा बढ़ाई वैसे ही आर्थिक स्वच्छता गरीबों को अधिकार सुनिशित करती हैं उनका जीवन आ देश ने जो अभियान शुरू किया इसकी वज़े से आज गरीबों को उनके हग का पैसा सीधा सीधा उनके खाते में जा रहा है जिसके कारण ब्रस्टाचाज जैसे रुकावटर में बहुत बड़ी मात्रा में कमी आई है ये बस हही है आर्थिक स्वच्छता में टेक्नोल लेंदेन करने के दिशा में सामान ने मानवी भी जूड रहा है उसका प्रचलन बढ़ने लगा है आपको एक आकड़ा बताता है आपको गर्व होगा पिछले अगस्त महिने में एक महिने में यूपी आई से 355 करोड ट्रांजेक्शन हुए हैंने करीब करीब 355 करोड से जादा ट्रांजेक्शन यानि हम कह सकते हैं कि अगस्त के महिने में 355 करोड से जादा बार डिजिटल लेंदेन के लिए यूपी आई का इस्तिम्याल किये गया है आज एवरेज 6 लाग करोड रुपे से जादा का डिजिटल पेमेंट यूपी आई से हो रहा है इससे देश की अर्थववस्ता में स्वच्छता पारदर्चिता आ रही है और हम जानते हैं अब फिंटेक का महत्व बहुत बढ़ रहा है साथियों जैसे बापों ने स्वच्छता को स्वाधिनता से जोड़ा था वैसे ही खादी को आज़ादी की पहचान बना दिया था आज आज़ादी के 75 साल में हम जब आज़ादी के अमृत महुत्सव को मना रहे हैं आज हम संतोस से कह सकते हैं कि आज़ादी के आंदोलन में जो गवरव खादी को था आज हमारी युवा पीड़ी खादी को वो गवरव दे रही है आज खादी और हैंडूम का हुत्पादन कई गुना बढ़ा है और उसकी मांग भी बढ़ी है आप भी जानते हैं ऐसे कई अफसराय है जब दिल्ली के खादी शोरूम में एक दिन में एक करोड रूपियस से ज़्यादा का कारोवार हुआ है मैं भी फिर से आपको याद देलना चाहूँगा कि दो अक्तुबर उज्यबापू की जन्म जैनती पर हम सब फिर से एक बार एक नया रेकॉर्ड बढ़ाएं आप अपने शहर में जहां भी खादी बिक्ती हो हैंडूम बिक्ता हो हैंडी कराप बिक्ता हो और दिवाली का तेहर सामने हैं तेहरों के मौसं के लिए खादी हैंडूम कुटी रुद्यों से जुड़ी आपकी हर करिजारी वोकल फोर लोकल इस अभ्यान को मजबूत करने वाली हो, पुराने सारे रकोड तोडने वाली हो, साथियों, अमरूत महोसव के इसी कालखन में, देश में आजादी के इतिहास की अनकही गाथाओं को जन जन तक पहुंचाने का अभ्यान भी चल रहा है, और इसके लिए नवोदित लेखकों को, देश के और दुनिया के यु से जादा लोगों ने अपना रेजिस्ट्रेशन किया है, और वो भी चौदा अलग-अलग भाषाओं में हैं, और मेरे लिए खुशी की बात ये भी है, कि बिस्से जादा देशों में कई अप्रवासी भारतियों ने भी इस अभ्यान से जूडने के लिए अपनी इच्छा जताई हैं, एक और बहुत दिल्चस्प जानकरी हैं, क्रिप पाँज़ार से जादा नए नवदित लेखक आजादी के जंग की कथाओं को खोज रहे हैं, उन्होंने जो अनसंग हीरोज हैं, जो अनामी हैं, इतिहास के पन्नों पे जिनके नाम नजर नहीं आते हैं, ऐसे अ विखने का बिड़ा उठाया है, यानि देश के युवाओं ने ठान लिया है, कि उन स्वातनतर सेनानियों के इतिहास को भी देश के सामने लाएंगे, जिनकी गत 75 वर्ष में कोई चर्चा तक नहीं हुई है, सभी स्थोताओं से मेरा आग्रह हैं, शिक्षा जगत से जुड करें, आप भी आगे आएं, और मेरा पक्का विश्वास है, कि आज हैतिके अमरित महोसों में इतिहास लिखने का काम करने वाले लोग, इतिहास बनाने भी वाले हैं, मेरे प्यारे देश्वासियों, सियाचिन ग्लेशियर के बारे में हम सभी जानते हैं, वहां की ठन ऐसी भ आती नहीं है, दूर दूर तक बर्फी बर्फ, और पेड़ कोधों का तो नामों निशान नहीं है, यहां का तापमान माइनस साथ डिगरी तक भी जाता है, कुछी दिन पहले, सियाचिन के इस दुर्गम इलाके में, आठ दिव्यांग जनों की टीम ने जो कमाग कर दिखाय है, वो हर देश वासी के लिए गर्वक की बात है, इस टीम ने सियाचिन ग्लेशियर की 15,000 फिट्स से भी जादा की उचाई पर स्थीत, कुमार पोस्ट पर अपना परचम ढहरा कर वर्ड रेकॉर्ड बना दिया है, शरीर की चुनोतों के बावजुद भी हमारे इन दिव्य दिव्यांगों ने जो कारनामा कर दिखाया है, वो पूरे देश के लिए प्रेरा है, और जब इस टीम के सदश्यों के बारे में जानेंगे, तो आप भी मेरी तरह हिम्मत और होसले से भर जाएंगे, इन जाबाज दिव्यांगों के नाम है, महेश नहरा, उत्राखन के, अक उस्पक गवांडे, हर्याना के, अजय कुमार, लद्दाक के, लोपसंग चोस्पेल, तमिन नारु के, मेजर द्वार के, जम्मु कश्मीर के, इर्फान एहमद मीर, और हिमाचल प्रदेश की, चोंजिन एंगमो, स्रियाचिन ग्लेशियर को फटह करने का ये उपरेशन, भा वैटर्स की वज़े से सबल हुआ है, मैं इस अइतिहासिक और अभुत्पुर्व उपलब्दी के लिए, इस टीम की सरहाना करता हूँ, यह हमारे देश्वासियों के, can do culture, can do determination, can do attitude के साथ, हर चुनवती से निपटने की भावना को भी प्रगट करता है, साथियों, आद देश में दिव्यांग जनों के कल्यार के लिए, कई प्रयास हो रहे हैं, मुझे उत्तरप्रदेश में हो रहे, ऐसे ही एक प्रयास, वन टीचर, वन कॉल के बारे में, जानने का मोका मिला, बरेली में यह अनुठा प्रयास, दिव्यांग बच्चों को नई रहा दिखा रहा है, इस अभ्यान का नेतुर्क कर रही हैं, डभावरा, गंगापूर में, एक स्कूल की प्रिंसिपार, दीप मालाप पांडेजी, कोरोना काल में, इस अभ्यान के कारण, न केवल बड़ी संख्या में बच्चों का एडमिशन संभव हो पाया, बलकि इस से करीब, 350 से अधिक सिक्षक भी, सेवा भाव से जुड़ चुके हैं, यह सिक्षक, गाउं गाउं जाकर, दिव्यांग बच्चों को पुकारते हैं, कलास्ते हैं, और फिर उनका किसी न किसी स्कुल में दाकिला सुनिश्चित कराते हैं, दिव्यांग जनों के लिए दिप मालाजी और साती सिक्षकों की इस नेक प्रयास की मैं भूरी भूरी प्रसंशा करता हूं, सिक्षा के खेत्र में ऐसा हर प्रयास हमारे देश के को सभारने वाला है मेरे प्यारे देश्वासियों आज हम लोगों की जिंदिगे का हाल ये हैं कि एक दिन में सैंक्डों बार कोरोना शब्द हमारे कान पर गुंचता है सो साल में आई सबसे बड़ी वेश्विक महामरी कोविड नाइंटीन ने हर देश्वासि को बहुत कुछ सिखाया है हेल्केर और वेलनेस को लेकर अज जिग्यासा भी बड़ी है और जागुरुपता भी हमारे देश में पालंपालिक रूप से ऐसे नेचरल प्रोडक्स प्रचूर मात्रा में उपलबता है जो वेलनेस यानि सहत के लिए बहुत फायद्यमंद है ओडिशा के कालहंडी के नांदोल में रहने वाले पतायत सहुजी एक शेत्र में बरसों से एक अनोखा कारे कर रहे हैं उन्होंने डेड़ एकर जमीन पर मेडिसिनल प्लांट लगाया है यही नहीं सहुजी ने इन मेडिसिनल प्लांट को डॉक्यमेंटेशन भी किया है मुझे राची के सतिष जी ने पत्र के माद्यम से ऐसी एक और जानकरी साजा की है सतिष जी ने जारखन के एक एलो वेरा विलेज की और मेरा ध्यान दिलाया है राची के पास ही देवरी गाउं की महलाओंने मंजु कश्चप जी के नेत्रुतों में बिर्सा करशिविद्याले से एलो वेरा की खेती का प्रस्विशन लिया था इसके बाद उन्होंने एलो वेरा की खेती शुरू की इस खेती से नकेवल स्वास्थ के ख्षत्र में ख्राब मिला बलकि इन महलाओं की आमद ने भी बढ़ गई कोवीड महामारी के दोरान भी इन्हें अच्छी आमद ने हुई इसके एक बड़ी बज़े यह थी कि सेनेटराइजर बनाने वारी कमपनियां सीधे इन्ही से एलावरा खरीत रही थी आज इस कारे में करीब 40 महलाओं की टीम जूटी है और कई एकड में एलो वेरा की खेती होती है ओडिशा के पतायत साहुजी हो या फिर देवरी में महलाओं की टीम इन्होंने खेती को जिस प्रकार स्वास्त के क्षेत्र से जोड़ा है वो एक अपने आप में मिसाल है साथियो आने वाली दो अक्तूबर को लाल बहादूर साहत्री जी की भी जन में जनती होती है उनकी स्मृती में ये दिन हमें खेती में नए नए उप्रयोग करने वालों की भी शिक्षा देता है मेडिशिनल प्रांट के खेत्र में स्टार्ट अप को बढ़ावा देने के लिए मेडि हब TBI के नाम से एक इंक्यूबेटर गुजरात के आनन में काम कर रहा है मेडिशिनल और अरोमेटिव प्रांट से जुड़ा एंक्यूबेटर बहुत कम समय में ही 15 एंटेपरिनर्स के बिजनेस एडिया को सपोर्ट कर चुका है इस इंक्यूबेटर की मदद पाकर ही सुधा चेबरोली जी ने अपना स्टार्ट अप शुरू किया है उनकी कमपनी में महिलाओं को प्राश्फिक्ता दी जाती है और उनी पर इनोवेटिव हर्बर फर्मुलेशन की भी जिम्मेदारी है एक और एंट्रपरिनर सुभास्री जी ने जीने भी इसी मेडिसिनल और अरोमेटिक प्लांट इंक्यूबेटर से मदद मिली है सुभास्री जी की कमपनी हर्बल रूम और कार फ्रेशनर के छेतर में काम कर रही है उन्होंने एक हर्बल टेरेस गार्डन भी बढ़ाया है जिसमें 400 से ज्यादा मेडिसिनल हब्स है साथियों बच्चों में मेडिसिनल और हर्बल प्लांट के प्रती जागरुपता बढ़ाने के लिए आईश मंत्राले ने एक दिल्चस्प पहल की है और इसका बिड़ा उठाया है हमारे प्रोफेसर आईश मान जी ने हो सकता है कि जब आप ये सोचे कि आखिर प्रोफेसर आईश मान है को है दरसल प्रोफेसर आईश मान एक कॉमिक बुक का नाम है इसमें अलग-अलग कार्टून किरदारों के जरिये छोटी-छोटी कहानिया तयार की गई है। साथी हैलोवेरा, तुलसी, आवला, गिलोवे, नीम, अस्वगंधा और ब्रह्मी जैसे सहत मन्द मेडिसिनल प्रांट की उप्योगिता बताई गई है। साथियों, आज के हारत में जिस प्रकार मेडिसिनल प्रांट और हर्बल उत्मादों को लेकर दुनिया भर में लोगों का रुजान बड़ा है, उसमें भरत के पास अपार संभावना है। बीते समय में आउर्वेदिक और हर्बल प्रोड़क्ट के एक्सपोर्ट में भी काफी वृद्धी देखने को मिली है। मैं साइन्टिस्ट, रिसर्चर्स और स्टार्ट अप की दुनिया से जुड़े लोगों से ऐसे प्रोड़क्ट की और ध्यान देने का आग्रह करता हूं जो लोगों की वैलनेस और इमिनेटी तो बढ़ाए हमारे किसानों और नवजवाने की आयकों भी बढ़ाने में मदद स्वरोजगार साबीत को साथियों पारंपारी खेती से आगे बढ़कर खेती में हो रहें नए प्रयो नए विकल्प लगातार स्वरोजगार के नए साधन बना रहे हैं पुलवामा के दो भाईयों की कहानी भी इसी का एक उधान है जमू किश्मीर के पुलवामा में बिलाल एहमद शेख और मुनिर एहमद शेख ने जिस पकार अपने लिए नए रास्ते तला से वो न्यू इंडिया की एक मिशाल है उन्चालीस साल के बिलाल एहमद जी हाइली कौलिफाइड है उन्होंने कई डिगरिया हासिल कर रखी है अपनी उच्च सिक्षा से जुड़े स्टार्टप बना कर कर रहे हैं बिलाल जी ने अपने घर पर ही वर्मी कंपोस्टिंग की यूनिट लगाई है इस यूनिट से तयार होने वाले बायो फर्टिलाजर से नक्यवर्ख खेती में काफी लाव हुआ है बलकि यह लोगों के लिए रोजगार के आवसर भी लेकर आ रहा है आज उनकी इस वर्मी कंपोस्टिंग यूनिट में 15 लोग काम भी कर रहे हैं उनकी इस यूनिट को देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं और उनमें ज्यादा तर ऐसी विवा होते हैं जो क्रिशिक शेत्र में कुछ करना चाहते हैं पुलवा दिखा रहे हैं मेरे प्यारे देश्वास्यों 25 सितंबर को देश की महान संतान पंडित दिंद्याल उपायतायजी की जन में जनती होती हैं दिंद्याल जी पिछली सदी के सबसे बड़े विचारकों में से एक है उनका अर्थदर्शन समाज के ससक्त करने के लिए उनकी भी है तीन साल पहले 25 सितंबर को उनकी जन्म जहनती पर ही दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ एश्वारंस स्कीम आयुष्मान भारत योजना लागू की गई थी आज देश के दो सवादो करोड से अधिक गरीबों को आयुष्मान भारत योजना के तहट अस्पताल में पांच लाख रुपिय तक का मुप्ति इलाज मिल चुका है गरीब के लिए इतनी बड़ी योजना दिन दयाल जी के अंतियोदे दर्शन को ही समर्पित है आज के युवां अगर उनके मुल्यों और आदर्शों को अपने जीवन में उतारे हैं तो ये उनके बहुत काम आ सकता है एक बार लखनों में दिन दयाल जी ने कहा था कितनी अच्छे अच्छे चीज़े अच्छे गून हैं ये सब हमें समाज से ही तो प्राप्त होते हैं हमें समाज का कर्ज चुकाना है यस तरह का विचार करना ही चाहिए यानि दिन दयाल जी ने सिख दी कि हम समाज से देश से इतना कुछ लेते हैं जो कुछ भी है वो देश की वज़े से ही तो है इसलिए देश के प्रती अपना रण कैसे चुकाएंगे इस बारे में सोचना चाहिए ये आज के युवाओं के लिए बहुत बड़ा संदेश है साथियों दिन दयाल जी के जीवन से हमें कभी हार न मानने की भी सिख्र मिलती है विप्रित राजनितिक और वैचारिक परिस्तितियों के बावजूत भारत के विकास के लिए स्वदेशी मॉडल की विजन से वे कभी डिगे नहीं आज बहुत सारे युवाओं बने बनाए रास्तों से अलग होकर आगे बढ़ना चाहते हैं वे चीजों को अपनी तरह से करना चाहते हैं दिन दयाल जी के जीवन से उन्हें काफी मदद मिल सकती है इसलिए युवाओं से मेरा आग्रह है कि उनके बारे में जरूर जाने मेरे पैरे देश्वाशियों हमने आज बहुत से विश्यों पर चर्चा की जैसा हम बात भी कर रहे थे आने वाला समय त्योहारों का है पुरा देश मर्यादा परसोतम स्री राम की असत्य पर विजय का परवभी मनाने वाला है लेकिन इस उत्सों में हमें एक और लड़ाई के बारे में याद रख रहा है वो है देश की कोरोना से लड़ाई टीम इंडिया इस लड़ाई में रोज नए रीकॉर्डब बना रही है vaccination में देश ने कई ऐसे रिकॉर्डब बनाए हैं जिसकी चरचा पूरी दुनिया में हो रही है इस लड़ाई में हर भारतवासी के एहन भूमी का है हमें अपनी बारी आने पर वैक्सिन तो लगवा नहीं है पर इस बात का भी ध्यान रखना है कि कोई इस सुरक्षा चक्र से छूट न जाए अपने आस पांच जिसे वैक्सिन नहीं लगी है उसे भी वैक्सिन सेक्टर तक ले जाना है वैक्सिन लगने के बाद भी जरूरी प्रोटोकॉल का पालन करना है मुझे उमीद है इस लड़ाई में एक बार फिर टीम इंडिया अपना परचम लहराएगी हम अगली बार कुछ और विश्वपरमन की बात करेंगे आप सभी को हर देश्वासी को त्योहारों की बहुत बहुत सुबकामना है धन्यवाद